नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
मेट्रो के स्वप्न को साकार करने के लिए महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित और उनकी पूरी टीम बधाई की पात्र है। इस आशय के विचार राष्ट्रवादी कांग्रेस के प्रमुख सांसद शरद पवार ने महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित से चर्चा के दौरान व्यक्त करते हुए महामेट्रो प्रशासन की मुक्त कंठ से प्रशंसा की। चर्चा के दौरान उन्होंने डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित से nagpur एवं पुणे मेट्रो रेल परियोजना की विस्तृत जानकारी ली। उन्होंने यह भी कहा कि मेट्रो परियोजना से शहर में यातायात की भीड़ से नागरिकों को राहत मिलेगी। इससे पूर्व पवार ने महामेट्रो की पुणे परियोजना का दौरा कर पुणे में मेट्रो से सफर किया था। उन्होंने कहा कि मैंने पहली बार पुणे मेट्रो से यात्रा की है। इस दौरान मुझे बेहद खुशी मिली है। पुणे शहर में जल्द ही मेट्रो चलेगी और रोजाना यात्रा करने वाले नागरिकों को इसका बहुत लाभ मिलेगा। किफ़ायती दर पर सुरक्षित यातायात का मेट्रो ट्रेन एकमात्र साधन है। मानव सुरक्षा सेवा संघ भारत के पदाधिकारियों की एक बैठक में डॉक्टर कमला मोहता को maharashtra प्रभारी महिला अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया। मोहता ने राष्ट्रीय संस्थापक प्रभारी अध्यक्ष गजानन इंगले, राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष दिलीप कंखर, संस्थापक महासचिव गजेंद्र भिसे, संस्थापक सचिव अरुण पांडव, संस्थापक कोषाध्यक्ष चंद्रकांत जाधव, संस्थापक सदस्य संतोष चिलवंते, राष्ट्रीय संगठक अरुण कामले, संपर्क प्रमुख प्रशांत भोरसे, maharashtra अध्यक्ष राजेंद्र गिरी, maharashtra महिला अध्यक्ष रेणु येलगांवकर, maharashtra प्रभारी अध्यक्ष उमेश शिंदे आदि वरिष्ठ पदाधिकारियों का आभार माना। मोहता ने कहा कि सभी ने मुझे मेरे निस्वार्थ भाव से सामाजिक कार्यों एवं कार्यप्रणाली को जांच परख कर मुझे maharashtra महिला प्रभारी अध्यक्ष पर सुशोभित किया है और एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है। मैं अपनी जिम्मेदारी को कुशलतापूर्वक निभाने का पूरा प्रयास करूंगी। मानव सुरक्षा सेवा संघ भारत के राज्य व जिला स्तरीय पदाधिकारियों ने यातायात पुलिस उपायुक्त को ज्ञापन सौंपकर मांग की है कि भले ही मास्क व हेलमेट सुरक्षा की दृष्टि से वाहन चालकों व आम नागरिकों के लिए अनिवार्य है, लेकिन इसका इस्तेमाल न करने पर नागरिकों को दंडित किया जाता है। अतः नागरिकों से जुर्माना वसूल कर प्रताड़ित करने के बजाय अपने वरिष्ठ अधिकारियों से चर्चा कर उनसे निर्धारित राशि लेकर मास्क एवं हेलमेट उपलब्ध कराए व मानव सेवा के साथ उन्हें स्थायी सुरक्षा प्रदान करे। ज्ञापन में कहा गया है कि पुलिस हमारी सुरक्षा प्रहरी है और लोगों की निस्वार्थ सेवा ही मानव धर्म है। यह कदम उठाने से आम जनता में पुलिस के प्रति एक सकारात्मक छवि उभर कर सामने आएगी और वे सही मायने में पुलिस मित्र का फर्ज निभा सकेंगे। इस अवसर पर maharashtra प्रभारी महिला अध्यक्ष डॉक्टर कमला मोहता, maharashtra संपर्क प्रमुख राजेश दुबे, maharashtra निरीक्षक मनीष maharashtra निरीक्षक मनीष मोहबे आदि पदाधिकारी उपस्थित थे।
अजनी पुलिस की टीम ने दो दुपहिया चोरी की वारदातों को 12 घंटों के भीतर ही सुलझाते हुए दो शातिर चोरों को गिरफ्तार किया है। उनके पास से चोरी की दोनों दोपहिया गाड़ियां भी बरामद की है। प्राप्त जानकारी के अनुसार फरियादी अनिल अर्जुन राव पंद्राम पेशे से फर्नीचर का काम करते हैं और बजरंग नगर गली नंबर तीन में रहते हैं। तेरह फरवरी के दोपहर करीब साढ़े बारह बजे के आसपास फरियादी ऑफिस से खाना खाने के लिए अपनी होंडा एक्टिवा गाड़ी पर घर आए थे। अपनी गाड़ी को फरियादी ने तब घर के बाहर ही पार्क किया था। खाना खाने के बाद जब काम पर जाने के लिए वह दोबारा घर से निकलने लगे तो घर के बाहर उन्हें अपनी गाड़ी गायब दिखी, जिसकी शिकायत उन्होंने पुलिस से की थी। दूसरी घटना में फरियादी राजेश दिलीप गुर्दे की गाड़ी चोरी हुई। वे चंदन नगर के निवासी है और मेडिकल चौक में किराना स्टोर चलाते हैं। तेरह फरवरी को दोपहर बारह बजे के आसपास उनकी पैशन गाड़ी को भी अज्ञात आरोपियों ने दुकान के आगे से चुरा लिया। चोरी की इन घटनाओं की निरंतर शिकायतें मिलने के बाद अजनी पुलिस की टीम सक्रिय हुई और आखिरकार दो वाहन चोरों को पकड़ने में पुलिस दस्ते को कामयाबी मिली। जिले में कोरोना की लहर ठंडी पड़ती जा रही है। कोरोना की तीव्रता शांत होने के दौर में एक ही दिन में आठ सौ तिरपन मरीजों को छुट्टी मिलने के साथ ही अब जिले में केवल 2890 एक्टिव केसेस ही शेष है। पिछले माह यह आंकड़ा पाँच गुनी संख्या के आसपास था। इसके साथ ही एक दिन में छह हज़ार सात सौ छप्पन सैंपलों की जांच में एक सौ इक्यासी लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। एक दिन में मिले एक सौ इक्यासी नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के 110 पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के 55 तथा जिले से बाहर के 16 पॉजिटिव इसमें शामिल है। भले ही शहर में कोरोना के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले 24 घंटे में nagpur जिले में आठ सौ तिरपन मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के पाँच सौ उनहत्तर मरीज, nagpur ग्रामीण के 250 मरीज तथा nagpur जिले के बाहर के 34 मरीजों का समावेश है। maharashtra प्रदेश कांग्रेस कमेटी अल्पसंख्यक विभाग के महासचिव जॉन थॉमस के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल nagpur के जिलाधिकारी आर विमला से मिला और वरिष्ठ नागरिकों को केंद्र की तर्ज पर राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं की आयु सीमा पैंसठ वर्ष से घटाकर 60 वर्ष करने के लिए ज्ञापन सौंपा। यह ज्ञापन स्वीकार कर जिलाधिकारी ने प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों से कहा कि आपके विचारों को राज्य सरकार तक जरूर पहुंचाया जाएगा। प्रतिनिधिमंडल में जॉन थॉमस के अलावा रमन कलवले, एनोश नियोगी, एडवोकेट लिनिट सेंटियागो आदि उपस्थित थे। nagpur महानगर पालिका के परिवहन विभाग ने वर्ष 2021-22 के लिए संशोधित बजट और वर्ष 2022-23 ब के लिए प्रस्तावित बजट परिवहन प्रबंधक रविंद्र भेलावे को परिवहन समिति के अध्यक्ष जितेंद्र कुकड़े के समक्ष सौंप दिया है। वर्ष 2021-22 के संशोधित वार्षिक बजट अनुमान में एक सौ अठहत्तर शून्य आठ करोड़ रुपए राजस्व और 177 करोड़ 90 लाख रुपए व्यय होने का अनुमान लगाया जा रहा है। मंगलवार को मनपा मुख्यालय के परिवहन समिति के सभापति के कक्ष में परिवहन समिति की सभा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संपन्न हुई। इस अवसर पर परिवहन प्रबंधक रविंद्र भेलावे ने बजट समिति के समक्ष पेश किया। बैठक में परिवहन समिति अध्यक्ष जितेंद्र कुकड़े, सदस्य रूपा रॉय, सोनाली कड़ू, सदस्य नितिन साठवणे, नागेश मानकर, शेषराव गोतमारे, परिवहन प्रबंधक रविंद्र भेलावे, रविंद्र पागे, जनसंपर्क अधिकारी अरुण पिंपरुडे, उप अभियंता केदार मिश्रा, यांत्रिकी अभियंता योगेंद्र लुंगे आदि मनपा के परिवहन विभाग के पदाधिकारी उपस्थित थे। ऑनलाइन माध्यम से समिति सदस्य राजेश घोड़पागे, सदस्य विशाखा बांते, रूपाली ठाकुर आदि पदाधिकारियों और कर्मचारियों ने इस बैठक में हिस्सा लिया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के अंतर्गत भारतीय जनता पार्टी द्वारा 20 फरवरी तक वक्तृत्व स्पर्धा का आयोजन किया गया है। इस स्पर्धा में 16 से 25 वर्ष के लड़के लड़कियां भाग ले सकेंगे। maharashtra में प्रथम पुरस्कार इक्कीस हजार रुपये, दूसरा पुरस्कार ग्यारह हजार रुपये, तृतीय पुरस्कार सात हजार रुपये दिए जाएंगे। nagpur जिले में भी प्रथम, द्वितीय, तृतीय पुरस्कार दिए जाएंगे। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल एवं पूर्व मुख्यमंत्री तथा विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस के मार्गदर्शन में पूर्व vidarbha के संयोजक संतोष लड्डा द्वारा बड़े पैमाने पर स्कूल, महाविद्यालय, सामाजिक संस्थाओं के सहयोग से इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। इसमें तीन से पाँच मिनट का वीडियो मराठी, अंग्रेजी, हिंदी जो भी भाषा में प्रतिभागियों को प्रभुत्व हो उसे निर्धारित लिंक पर अपलोड करना है। प्रतियोगिता आज की पीढ़ी, तंत्र स्नेही पीढ़ी, विचार मंथन, शादी की उम्र 21 साल, सृजन करती मैं फिर भी असुरक्षित मैं, भारतीय नारी आत्मनिर्भर नारी, बेटी देश की शान, हर घर का सम्मान, इन विषयों पर आधारित है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी, पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के अलावा स्थानीय भाजपा विधायक एवं nagpur महानगर पालिका द्वारा किए गए विकास कार्य तथा आम नागरिकों के लिए नेक लाभदायक योजनाओं का पत्रक लेकर भारतीय जनता पार्टी के सभी पदाधिकारी, कार्यकर्ता सभी अट्ठावन प्रभागों में बूथ प्रमुखों के साथ मिलकर घर घर जाकर संपर्क अभियान करेंगे। उपरोक्त वाक्य मंगलवार सुबह रेशिमबाग स्थित दत्तोपंत ठेंगड़ी सभागृह में आयोजित भाजपा कोर कमेटी के साथ सभी अंठावन प्रभागों के संयोजकों की बैठक में भाजपा शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके ने कहा। इस अवसर पर vidarbha के संगठन मंत्री डॉक्टर उपेंद्र कोठेकर ने बताया कि nagpur महानगर पालिका के आगामी चुनाव में भाजपा की कम से कम 120 सीटों में जीत हो, इसके लिए पार्टी ने अनेक योजनाओं की प्लानिंग की है। इस बैठक में महापौर दयाशंकर तिवारी ने भी पदाधिकारियों को संबोधित किया। बैठक में पूर्व महापौर संदीप जोशी, प्रदेश उपाध्यक्ष संजय भेंडे, सुधाकर देशमुख, राजेश बागड़ी, एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम, अर्चना ढेहनकर, संजय बंगाले, राम अंबुलकर, सुनील मित्रा, भोजराज डुम्बे के अलावा तमाम मंडल अध्यक्ष महामंत्रीगण उपस्थित थे।
maharashtra प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एमपीसीबी ने मंगलवार को खापरखेड़ा थर्मल पावर स्टेशन के मुख्य अभियंता को नोटिस जारी कर नंदगांव राख तालाब में जमा हुई पूरी राख को हटाने और 15 दिनों के भीतर इस तालाब को अपनी मूल स्थिति प्राप्त करवाने हेतु कदम उठाने के लिए कहा है। एक एक खरे क्षेत्रीय अधिकारी एमपीसीबी nagpur ने नोटिस जारी करते हुए आदेश को अमल में लाते समय की जा रही गतिविधियों की साप्ताहिक रिपोर्ट और 20 लाख रुपए की बैंक गारंटी जमा करने के निर्देश दिए। यह नोटिस का जारी होना हाल ही में राज्य के पर्यावरण संरक्षण एवं पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे द्वारा किए गए नंदगांव राख तालाब के दौरे का परिणाम है। खरे ने कहा कि क्षेत्र के तमाम पावर प्लांट द्वारा प्रदूषण नियंत्रण के सभी उपायों का ऑडिट किया जाएगा और दिशा निर्देशों का पालन करने में असमर्थ अधिकारियों पर कार्रवाई की जाएगी। बोर्ड ने मुख्य अभियंता से तालाब से निकलने वाली राख का पर्यावरण के अनुकूल उपयोग करने के निर्देश दिए।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।